हेलो स्टूडेंट्स, पिछली कुछ वीडियो से हम प्रकाश के अलग अलग गुणों के बारे में पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं कि प्रकाश में, प्रकाश का अपवर्तन होता है तो हमें प्रकृति में होने वाली कौन कौन सी घटनाएँ दिखाई देती हैं और प्रकाश का विक्षेपण होता है तो हमें क्या दिखाई देता है। तो ये सब आपने पढ़ा। आज हम प्रकाश के प्रकीर्णन के बारे में पढ़ेंगे। तो ये प्रकाश के विभिन्न गुणधर्म हैं जो प्रकृति में होने वाली घटनाओं को देखने में हमें सक्षम बनाते हैं। अब जो प्रकाश का प्रकीर्णन है ये होता क्या है और इसके कारण ऐसी कौन सी घटनाएँ हैं प्रकृति में घटती हैं जो जो हम आसानी से देख पाते हैं, तो आज हम वो समझेंगे और जानेंगे कि किस तरह से जो मेन जो आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे प्रकाश का प्रकीर्णन में, उसमें हम जानेंगे कि जो हमारा आकाश है, आसमान है, वो हमें नीला क्यों दिखाई देता है। और इसके अलावा हम ये भी देखेंगे कि जो जब भी आप एक अंधेरे कमरे में जब प्रकाश आ रहा होता है किसी एक छेद से या रोशनदान से या खिड़की में से, तो उसका रास्ता हमें बिल्कुल क्लियर दिखाई देता है। उसे टिंडल प्रभाव कहते हैं। उसके बारे में मैं आपको आगे एक्सप्लेन करूंगी। तो पहले हम इस टॉपिक के बारे में पढ़ते हैं कि प्रकाश का प्रकीर्णन होता क्या है। प्रकाश था हमारे चारों ओर की वस्तुओं के बीच अन्य अन्य क्रियाओं के कारण ही हमें प्रकृति में अनेक आश्चर्यजनक परिघटनाएं देखने को मिलती हैं। तो यही मैंने आपको अभी बताया है कि प्रकाश और हमारे चारों ओर की वस्तुएं, मेनली जो प्रकाश है इसका कारण यही है। जब प्रकाश चारों ओर की जो हमारी वस्तुएं हैं उनके साथ अलग-अलग तरह की क्रियाएं करता है तो हमें प्रकृति में कई आश्चर्यजनक परिघटनाएं देखने को मिलती हैं। कई ऐसी घटनाएँ हम देखते हैं जिन्हें देखकर हम आश्चर्यचकित हो जाते हैं। ठीक है, जैसे आकाश का नीला रंग, आकाश नीला ही क्यों दिखाई देता है, हरा पीला लाल क्यों नहीं दिखाई देता। गहरे समुद्र के जल का रंग, गहरे समुद्र के जल का रंग क्या नीला ही दिखाई देता है। सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य का रक्ताभ दिखना, मतलब कि जब सूर्य उदय होता है, जब सूर्य निकलता है, जब सूर्य छुपता है, तो हमें जो सूर्य के आसपास का जो एरिया है और जो सूर्य है, हमें सूरज है, वो हमें लाल सा क्यों दिखाई देता है। रक्ताभ मतलब, रक्ताभ अगर आपको संधि आती है तो आप इसको आसानी से समझ सकते हो। रक्ताभ का मतलब है रक्त प्लस आभ, रक्त मीन्स लाल, क्योंकि रक्त जो है वो लाल रंग का होता है ना, तो लाल रंग को रक्त भी हम कई बार कह देते हैं, लाल आभा लिए। ठीक है, तो जब सूर्योदय होता है या सूर्यास्त होता है तो हमें सूर्य जो है लाल रंग की आभा लिए दिखाई देता है। और कुछ ऐसी अद्भुत परिघटनाएं हैं जिनसे हम परिचित हैं। ठीक है, कई ऐसी अद्भुत परिघटनाएं भी हैं जिन जिन्हें हम जानते हैं। जैसे ये भी हम जानते हैं कि आकाश का नीला रंग दिखाई देता है, गहरे समुद्र का के जल का रंग भी नीला होता है, सूर्योदय या सूर्यास्त के समय हमें सूर्य लाल दिखाई देता है।
तो नाइन्थ क्लास में आपने कोलाइडी विलयन के बारे में पढ़ा था और कोलाइडी विलयन के गुणों के बारे में भी आपने पढ़ा था। कोलाइडी विलयन जो होते हैं उनके कण, कोलाइडी विलयन देखने में तो समांगी लगते हैं लेकिन वास्तव में वो विषमांगी होते हैं। और कोलाइडी विलयन के जो कण होते हैं उन कणों का साइज़ विलयन के, एक जो विलयन होता है उसके शुद्ध विलयन के कणों के साइज़ से बड़ा और निलंबन के कणों के साइज़ से छोटा होता है। ये हमने पढ़ा था। इसके अलावा हमने ये भी पढ़ा था कि जब कोलाइडी विलयन पर प्रकाश डाला जाता है टॉर्च की सहायता से, तो हमें उस विलयन में प्रकाश का मार्ग बिल्कुल क्लियर दिखाई देता है, प्रकाश का मार्ग हमें साफ दिखाई देता है। ये भी हमने उसमें पढ़ा था। तो यही जो कोलाइडी विलयन है, इसमें जब हम टॉर्च से लाइट डालते हैं तो वो रास्ता क्लियर क्यों दिखाई देता है? वो जो कारण है उसका वो है प्रकाश का प्रकीर्णन। प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण ही हमें कोलाइडी विलयन में से टॉर्च से प्रकाश डालने पर हमें उस प्रकाश का रास्ता बिल्कुल साफ दिखाई देता है। ठीक है, लेकिन अगर हम किसी वास्तविक विलयन पर डालेंगे ना, वास्तविक विलयन जैसे विलयन जैसे कि आपने नमक का घोल ले लिया या आपने चीनी का घोल ले लिया, ये वास्तविक विलयन है। वास्तविक विलयन क्यों है? क्योंकि ये अच्छे से घुले हुए हैं और इनके जो कणों का साइज़ है, जब वो घुल गया ना नमक जल में या चीनी जल में घुल गई, तो उनके कणों का साइज़ बहुत सूक्ष्म होता है, बहुत छोटा होता है। ठीक है, और हम उनको आसानी से जो है सिंपल ऐसे ही छान कर अलग या निथार कर अलग नहीं कर सकते हैं, तो वो वास्तविक विलयन होते हैं। जो वास्तविक विलयन है ना, वो उनमें ऐसा नहीं होता। अगर आप टॉर्च से उन पर प्रकाश डालोगे तो उनमें हमें प्रकाश का मार्ग क्लियर दिखाई नहीं देता। तो ये मैं आपको इसके लिए एक चित्र दिखाती हूँ, आप इस चित्र को ध्यान से देखो। ये है चित्र इसका, ठीक है। आप ये देखो कि ये जो विलयन है ये तो कोलाइडी विलयन है और ये विलयन है वास्तविक विलयन। इसमें आप देखो, जैसे आपको ये प्रकाश जब टॉर्च से हमने प्रकाश डाला तो उसका रास्ता ये है, तो हमें क्लियर दिखाई दे रहा है। लेकिन क्या यहाँ पर आपको कुछ भी दिखाई दे रहा है? बाहर तो आपको दिख रहा है यहाँ पर, लेकिन क्या अंदर यहाँ कोई रास्ता दिखाई दे रहा है? नहीं दिखाई दे रहा। ठीक है, तो वास्तविक विलयन जो होते हैं, वास्तविक विलयन में प्रकाश का मार्ग हमें क्लियर दिखाई नहीं देता है, हमें साफ दिखाई नहीं देता है। जबकि कोलाइडी विलयन पर जब हम टॉर्च से प्रकाश डालते हैं तो हमें उसका मार्ग दिखाई देता है। ठीक है, तो ये असल में इसे कहते हैं टिंडल प्रभाव। और इसका कारण क्या है? इसका कारण है प्रकाश का प्रकीर्णन। ठीक है, अब हम ये पढ़ते हैं, इसमें टिंडल प्रभाव हम पढ़ते हैं।
टिंडल प्रभाव है क्या? तो जो मैंने अभी आपको बताया कि जब हम कोलाइडी विलयन पर टॉर्च के द्वारा प्रकाश डालते हैं तो हमें उसका प्रकाश का मार्ग बिल्कुल साफ दिखाई देता है। ये प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण होता है और जिन साइंटिस्ट ने, जिन वैज्ञानिक ने इसके बारे में बताया था, अच्छे से इसको एक्सप्लेन किया था, सबसे पहले इसको नोटिस किया था, उन, उनका नाम टिंडल था, तो इसलिए उनके नाम पर इस प्रभाव का नाम टिंडल प्रभाव कहा जाता है। ठीक है, तो वायु का जो, हमारा जो पृथ्वी का जो वायुमंडल है वो सूक्ष्म कणों का एक विषमांगी मिश्रण है। वास्तव में अगर हम वैसे देखें कि जो वायु है, प्योर शुद्ध वायु, शुद्ध वायु में सिर्फ गैसें होती हैं, जो भिन्न भिन्न प्रकार की गैसें हैं, नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, जल के वाष्प हैं। अगर हम वायु को सिर्फ इन गैसों का मिश्रण के रूप में देखें तो वायु जो है वो समांगी है। ठीक है, सभी गैसें बिल्कुल एक तरह से उस पूरे वायु में फैली हुई हैं। लेकिन अगर हम उस वायु में, शुद्ध वायु में धूल कण डाल दें, यानी कि वो वायु प्रदूषित हो गई तो उसमें धूल कण चले गए, तो वो धूल कण जो है, कोई धूल कण छोटे साइज़ का है, कोई धूल कण बड़े साइज़ का है, कहीं पर जहाँ पर प्रदूषण ज़्यादा है वहाँ पर धूल कण ज़्यादा हैं, जहाँ पर प्रदूषण कम है वहाँ धूल कण कम है। तो धूल कणों के जाने से ना जो हमारा वायुमंडल है वो विषमांगी मिश्रण बन जाता है। ठीक है, इन कणों में धुआं, जल की सूक्ष्म बूंदें, धूल के निलंबित कण, निलंबित मतलब लटके हुए, तथा वायु के अणु सम्मिलित होते हैं। अब जब हम कह रहे हैं वायुमंडल, तो वायुमंडल में वायु तो होगी ही होगी। ठीक है, तो हमारा जो वायुमंडल जब विषमांगी मिश्रण बन जाता है तो उसमें क्या-क्या होता है? उसमें धुआं होता है, जल के वाष्प होते हैं, धूल के निलंबित कण, लटके हुए कण होते हैं और वायु के अणु यानी कि जो गैसें होती हैं उनके अणु होते हैं। जब कोई प्रकाश किरण पुंज ऐसे महीन कणों से टकराता है, जब इन पर किरणों का, प्रकाश की किरणों का एक झुंड यानी कि पुंज पड़ता है इन कणों पर, तो उस किरण पुंज का मार्ग हमें दिखाई देने लगता है। क्यों दिखाई देने लगता है हमें? इन कणों के कारण, धुएँ के कण, जल की सूक्ष्म बूंदें, धूल के निलंबित कण, इनके कारण हमें उस किरण पुंज का मार्ग क्लियर दिखाई देने लगता है। क्योंकि ये कण क्या करते हैं, ये कण जो हैं उन, जब इन पर सूर्य, जब इन पर प्रकाश पड़ता है तो ये उस प्रकाश को फैला देते हैं और उसी को ही प्रकीर्णन करना कहते हैं। वायु में जो धूल कण है छोटे-छोटे, वो उन, जब वायु पर प्रकाश पड़ता है, सूर्य निकलता है तो सूर्य का प्रकाश पड़ता है उस पर, उन कणों पर भी पड़ता है, वो कण उस प्रकाश को आ, फैला देते हैं और प्रकाश को फैलाना यही प्रकीर्णन कहलाता है। ठीक है, तो इस, इससे क्या होता है, इससे टिंडल प्रभाव उत्पन्न होता है।
जो ये जो कण हैं, इनसे प्रकाश, विस्तृत प्रकाश, फैला हुआ प्रकाश परावर्तित होकर हमारे पास पहुँचता है, ठीक है, और इसके कारण टिंडल प्रभाव उत्पन्न होता है। और इसका एक ये जो घटना है, ये आपने कई बार देखी होगी, आपने अपनी क्लास में भी देखी होगी। कई बार जब हम क्लास में हम बैठते बैठे होते हैं, अगर मान लो लाइट चली जाती है अचानक से, ठीक है, और आ, आपके रूम में बहुत अच्छे से खिड़की से या रोशनदान से सूर्य का प्रकाश आ रहा है, तो आप देखोगे कि उस प्रकाश, वो जो प्रकाश है सूर्य का प्रकाश, उसका क्लियर बिल्कुल हमें रास्ता दिखाई दे रहा है। किस तरह से? आप इस चित्र में देखो, इस तरह से। आपकी क्लास में जब ऊपर अगर रोशनदान है, ठीक है, और लाइट चली गई क्लास में बैठे हुए या घर में भी, तो जब खिड़की से या रोशनदान से प्रकाश आता है तो वो हमें ऐसे क्लियर दिखाई देता है। देखो, जो इस पार्ट में से आ रहा है वो अलग दिखाई देगा, इसमें से आ रहा है अलग दिखाई देगा, इसमें से अलग और इसमें से अलग, और बिल्कुल ऐसा ही दिखाई देता है जंगल में। जंगल में क्या होता है, घने घने पेड़ होते हैं, बहुत सारे पेड़ होते हैं नज़दीक नज़दीक। वहाँ पर जब सूर्य, जब सूर्य निकलता है ना, सूर्य का प्रकाश उसमें से इस तरह से आता है। आप देख रहे हो इसमें कि ये किस तरह से ये इनका रास्ता बिल्कुल हमें जो प्रकाश है ना वो क्लियर दिख रहा है। जबकि अगर आप बाहर निकल गए, अपने घर से बाहर निकलते हो, तो आपको क्या ऐसा कोई रास्ता दिखाई देता है? सूर्य का प्रकाश अलग से दिखाई देता है? वो प्रकाश तो पूरा फैला हुआ दिखाई देता है। कहीं पर भी ऐसा नहीं है कि हमें प्रकाश बिल्कुल क्लियर दिखाई दे रहा है कि प्रकाश जो है ना इस डायरेक्शन में आ रहा है। ऐसा कभी देखा आपने? ऐसा कभी नहीं होता है। लेकिन जंगल में होता है, जहाँ पर घने पेड़ हैं, ठीक है, या फिर जब आप अंधेरे कमरे में बैठे हुए हो तो किसी खिड़की से प्रकाश आ रहा है तो भी हमें वो दिखाई देता है, क्योंकि उस टाइम पर जो इस प्रकाश के रास्ते में जो धूल कण होते हैं, जब ये प्रकाश यहाँ आया, यहाँ से निकल कर आया, तो यहाँ पर जो छोटे छोटे धूल कण होंगे, वो धूल कण जब उन पर ये प्रकाश पड़ता है तो वो इस प्रकाश को विसरित कर देते हैं, और विसरित होने पर जब प्रकाश हमारी आँखों में पहुँचता है तो हमें ये प्रकाश का मार्ग बिल्कुल नज़दीक, बिल्कुल क्लियर दिखाई देता है। और यही कारण है कि जब बहुत धुंध होती है, आपने देखा होगा, जब बहुत धुंध होती है सर्दियों के दिनों में, दिन के टाइम में, रात को तो लोग गाड़ी पे में जब जाते हैं, कार में या बाइक में, तो लाइट ऑन रखते ही हैं, ठीक है, उसकी आगे की लाइट है, पीछे की लाइट है गाड़ी की, वो ऑन रखते हैं, लेकिन दिन में भी तब लोगों को लाइट ऑन करनी पड़ती है। तो ऐसा क्यों करते हैं वो? जब सर्दियों के दिनों में सुबह ही काफ़ी धुंध या कोहरा होता है तो लोग जब कार में जा रहे हैं तो वो अपने कार की हेडलाइट को ऑन रखते हैं, और वो ऑन इसलिए रखते हैं ताकि जब धुंध के अंदर जो जल की बूंदें हैं छोटी-छोटी, धुंध या कोहरा क्यों होता है? जल की बूंदों के कारण होता है। जब उन जल की बूंदों पर उस गाड़ी की जो हेडलाइट है उसमें से निकलने वाला प्रकाश जब टकराएगा, उस पर पड़ेगा, तो जल की वो बूंदें, छोटी-छोटी बूंदें उसका प्रकीर्णन कर देंगी और प्रकाश जो है वो फैल जाएगा, जिससे हमें रास्ता बिल्कुल साफ दिखाई देगा। इस तरह से आप देखो, इस तरह से होता है ना, ये तो रात का दिखाया हुआ है, लेकिन दिन में बिल्कुल ऐसा ही होता है कि जो जो रास्ता है ना इसका लाइट का, वो सामने से ऐसे बिल्कुल लाइट दिखाई देती है और हमें सामने का रास्ता क्लियर दिखाई देता है उसके कारण। तो इसका कारण क्या है? इसका कारण है कि ये जो प्रकाश है, जब रास्ते में आने वाले धूल कणों पर या धुंध की जब हम बात कर रहे हैं तो जल की बूंदों पर पड़ता है तो वो जल की बूंदें इस प्रकाश को प्रकीर्णित कर देती हैं, फैला देती हैं, जिससे हमें प्रकाश का रास्ता बिल्कुल क्लियर दिखाई देता है और जो कार चलाने वाला जो ड्राइवर है वो आसानी से धीरे धीरे कार को चलाकर ले जा सकता है। लेकिन अगर वो लाइट ऑन नहीं करता है तो कई बार सामने अगर उसके सामने अगर कोई गाड़ी है या कोई व्यक्ति जा रहा है तो वो ना दिखाई देने के कारण उससे टक्कर भी हो सकती है। इसलिए लोग धुंध के दिनों में, कोहरे के दिनों में, दिन में भी अपनी जो गाड़ी की, स्कूटर की, बाइक की हेडलाइट ऑन करके ही चलते हैं। ठीक है उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को टिंडल प्रभाव जो है वो अच्छे से समझ आ गया होगा कि टिंडल प्रभाव होता क्या है। तो मैं आपको दोबारा से, जबकि बुक में ये दिया हुआ है सारा, ये टिंडल प्रभाव जो भी है सब बताया हुआ है, लेकिन मैं आपको वैसे ही बता देती हूँ, आप इतना ही समझ लो सिर्फ दोबारा से एक बार कि टिंडल प्रभाव क्या है। टिंडल प्रभाव है जब वायुमंडल जो है हमारा, उसमें धूल के छोटे छोटे कण होते हैं, जल की छोटी छोटी बूंदें होती हैं, जब उन पर प्रकाश पड़ता है तो वो कण, ठीक है, उन कणों का साइज़ इतना है कि वो कण उस प्रकाश को विकिरित कर देते हैं, उसका सॉरी प्रकीर्णन कर देते हैं, उसको विसरित कर देते हैं। और जब ये विसरित होने के बाद प्रकाश परावर्तित होकर हमारी आँखों में पड़ता है तो हमें उस प्रकाश का रास्ता बिल्कुल साफ दिखाई देता है। ठीक है, ये टिंडल प्रभाव कहलाता है। और टिंडल प्रभाव क्यों कहलाता है? क्योंकि टिंडल नाम के वैज्ञानिक ने इस प्रभाव के बारे में हमें बताया था और इसको एक्सप्लेन भी किया था कि ऐसा क्यों होता है। ठीक है, और इसका कारण क्या है? इसका कारण है प्रकाश का प्रकीर्णन। तो आपका एग्जाम में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ सकते हैं कि टिंडल प्रभाव प्रकाश की किस, प्रकाश के किस गुण का कारण होता है, तो आप कहोगे प्रकाश का प्रकीर्णन। ठीक है, तो इस ऐसे ही आपसे ये भी पूछा जा सकता, चलो हम इसके बारे में आगे करेंगे। जैसे ये भी मैंने सभी आपको बता दिया है इसमें कि कोहरे के दिनों में हेडलाइट क्यों ऑन करके चलते हैं, जबकि आपका बुक में ये नहीं है, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि वो भी टिंडल प्रभाव के कारण होता है और टिंडल प्रभाव प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण होता है। इसके बाद हम ये देखते हैं कि जो प्रकीर्णित प्रकाश का रंग है, अब जो प्रकीर्णित प्रकाश होता है, जो प्रकाश फैल गया, उसका रंग भी कई बार दिखाई देता है अलग-अलग, और वो रंग कौन सा रंग होगा, नीला होगा, लाल होगा, सफ़ेद होगा, काला होगा, वो किस पर निर्भर करता है? वो निर्भर करता है उन कणों के साइज पर जो कि उस प्रकाश को प्रकीर्णित कर रहे हैं, यानी कि धूल कण या जल की बूंदों के साइज पर। ठीक है, बहुत छोटे जो कण होते हैं वो नीले प्रकाश का प्रकीर्णन करते हैं। अगर धूल कण बहुत छोटे हैं तो वो कम तरंग दैर्ध्य वाले नीले प्रकाश का प्रकीर्णन करते हैं। लेकिन अगर धूल कणों का या जल की बूंदों का साइज़ बड़ा है तो वो अधिक तरंग दैर्ध्य के प्रकाश को प्रकीर्णित करते हैं। ठीक है, जो सात रंग हमने किए थे ना, सूर्य के प्रकाश सफ़ेद होता है, श्वेत होता है, लेकिन वो सात रंगों का बना होता है। तो ये सात रंग हमने इस तरह से किए थे विबग्योर। इसमें जो सबसे पहला होता है उसकी तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है। ठीक है, इसकी तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है और इसकी तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा होती है। अगर आपको तरंग दैर्ध्य समझ नहीं आता है तो आप इसको दूसरी तरह से समझ सकते हो कि जो आ, सबसे पहला रंग होता है, बैंगनी रंग होता है जो, ठीक है, वो जो है बड़ी तरंगों से बना होता है। बड़ी तरंगें मतलब इस तरह से, ठीक है, ये इस तरह से, ये जो है ये बड़ी तरंगें हैं। ये तो है, इसको हम बड़ी तरंगें या ज़्यादा तरंग दैर्ध्य कहते हैं। तो ये तो होता है वॉयलेट कलर का। जैसे जैसे आप इस तरफ जाओगे ना, वॉयलेट से इंडिगो, फिर ब्लू, फिर ग्रीन, फिर येलो, फिर ऑरेंज, फिर रेड, जो तरंग दैर्ध्य है वो कम होती जाती है। या हम कहते हैं कि जो तरंगें हैं वो छोटी हो होती जाती हैं। छोटी तरंग का क्या मतलब है? छोटी तरंग का मतलब है ये, ठीक है, बड़ी तरंग तो ये है। आप फर्क समझ गए होगे छोटी तरंग और बड़ी तरंग में। तो जो छोटी तरंग है उसकी तरंग दैर्ध्य भी कम है और जो बड़ी तरंग है उसकी तरंग दैर्ध्य अधिक है। तो जो छोटे धूल कण होते हैं या छोटे कण होते हैं वो कम तरंग दैर्ध्य वाले प्रकाश का, प्रकाश के रंग का प्रकीर्णन करते हैं, और जो बड़ी तरंग दैर्ध्य वाले बड़े साइज़ के जो कण होते हैं वो ज़्यादा तरंग दैर्ध्य वाले प्रकाश का प्रकीर्णन करते हैं। ठीक है, तो अगर प्रकीर्णन करने वाले कणों का साइज़ बहुत ज़्यादा हो जाए तो प्रकीर्णित प्रकाश सफ़ेद भी हमें दिखाई दे सकता है। ठीक है, इसके बाद हम करेंगे कि सफ़ेद स्वच्छ आकाश का रंग नीला क्यों? जब आसमान बिल्कुल साफ है, उसमें बादल नहीं है, तो हमें वो नीला ही दिखाई देता है। ऐसा क्यों? क्योंकि अभी हमने पढ़ा कि वायुमंडल में वायु के अणु, वायु के अणु मतलब गैसों के अणु तथा अन्य सूक्ष्म कण जैसे धूल कण, जल की बूंदें, ठीक है, ये होते हैं। इनके साइज़ पर निर्भर करता है कि ये आ, कौन से प्रकाश प्रकाश के कौन से रंग का प्रकीर्णन करेंगे। अगर साइज़ छोटा है तो वो कम तरंग दैर्ध्य वाले प्रकाश का प्रकीर्णन करेंगे, अगर कणों का साइज़ बड़ा है तो वो अधिक तरंग दैर्ध्य वाले प्रकाश का प्रकीर्णन करेंगे। तो जो इनका साइज़ होता है ना, वायु के अणु, अणुओं का साइज़, ठीक है, वायु के अणु और सूक्ष्म कणों का साइज़, वो प्रकाश की तरंग दैर्ध्य की अपेक्षा नीले वर्ण की ओर के कम तरंग दैर्ध्य के प्रकाश को प्रकीर्णित करता है। बहुत ही छोटा सा इसका आंसर है, चाहे इसमें काफ़ी सारा लिखा हुआ है, लेकिन आपको सिर्फ क्या पढ़ना है, आपको सिर्फ इतना ही करना है कि जो स्वच्छ, जब आसमान बिल्कुल साफ होता है तो वायुमंडल में जो धूल कण होते हैं, छोटे छोटे होते हैं, आसमान तभी तो हमें साफ दिखाई देता है क्योंकि वायुमंडल में प्रदूषण कम होता है, ठीक है। तो उसमें जो छोटे छोटे कण होते हैं, धूल कण होते हैं या जल की बूंदें होती हैं, वो बड़ी तरंग दैर्ध्य की बजाय छोटी कम तरंग दैर्ध्य के प्रकाश के रंग को विकिरित करती हैं, विसरित करती हैं, ठीक है। और हमें जब वो प्रकाश विसरित होता है तो वो हमें उसी रंग का ही वो वस्तु हमें दिखाई देती है। तो इसीलिए ही जो वो सूक्ष्म कण हैं वो नीले रंग का प्रकीर्णन ज़्यादा करते हैं, इसलिए हमें आकाश नीला दिखाई देता है। जब सूर्य का प्रकाश वायुमंडल से गुजरता है तो वायु के छोटे कण लाल रंग की अपेक्षा नीले रंग को ज़्यादा प्रबलता से प्रकीर्णित करते हैं और ये प्रकीर्णित हुआ नीला प्रकाश जब हमारे नेत्रों में प्रवेश करता है तो हमें जो नीला आकाश है हमें वो नीला दिखाई देता है। सिर्फ और सिर्फ इस वायुमंडल में, जो हमारा वायुमंडल है उसमें उपस्थित छोटे छोटे कणों के कारण ही हमें आसमान का रंग नीला दिखाई देता है, क्योंकि वो कण सूर्य के प्रकाश के नीले रंग को प्रकीर्णित कर देते हैं और जब वो नीला रंग हमारी आंखों में प्रवेश करता है तो हमें आसमान नीला दिखाई देता है। अगर हमारी पृथ्वी के चारों तरफ वायुमंडल ना होता तो हमें आसमान नीला नहीं दिखाई देता, हमें आसमान काला दिखाई देता, क्योंकि प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं होता उस टाइम, वायुमंडल ही नहीं होता तो प्रकाश का प्रकीर्णन भी नहीं होता और हमें आसमान नीले की बजाय काला दिखाई देता, ठीक है। और एक और चीज़ भी है कि जो बहुत ऊंचाई पर उड़ते हुए जो हवाई जहाज होते हैं उनमें बैठे हुए यात्रियों को भी आकाश काला दिखाई देता है, जो बहुत ही ज़्यादा ऊंचाई पर हैं, क्योंकि इतनी ऊंचाई पर प्रकीर्णन क्लियर नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि इतनी ऊंचाई पर जाने के बाद जो है ना धूलकण कम होते हैं वहाँ पर, और प्रकीर्णन अगर होता भी है तो वो साफ दिखाई नहीं देता, इसलिए बहुत ऊंचाई पर चल रहे हवाई जहाज में बैठे हुए यात्रियों को भी आसमान का रंग काला दिखाई देता है, ठीक है। इसके बाद संभवतः आपने देखा होगा एक और भी है इसमें प्रकाश के प्रकीर्णन से संबंधित घटना कि जो खतरे के निशान, खतरे का निशान आपने देखा है ना कि कई जगह पर ऐसे रेड कलर से क्रॉस लगाया हुआ होता है बहुत मोटा मोटा, वो लाल रंग का ही क्यों लगाया हुआ होता है?
ठीक है, या फिर वो खोपड़ी सी बनी हुई होती है, वो लाल रंग से ही क्यों होती है, उसका क्या कारण है? खतरे का निशान लाल रंग का क्यों होता है? क्योंकि अभी हमने पढ़ा कि जो वायु में जो कण होते हैं ना, वो लाल रंग को प्रकीर्णित कम करते हैं, नीले रंग को ज़्यादा प्रकीर्णित करते हैं, इसलिए हमें वो नीला रंग जो है वो फैल जाता है, ठीक है। और जब वो नीला रंग हमारी आंखों में प्रवेश करता है तो हमें आसमान नीले रंग का दिखाई देता है। लेकिन जो लाल रंग होता है, धूल कण उसको प्रकीर्णित नहीं करते हैं, तो इसलिए वो फैलता नहीं है, और इसलिए जहाँ पर वो लाल रंग है ना, हमें वहीं का वहीं दिखाई देता है और हमें आसानी से वो दिखाई दे जाता है लाल रंग। लाल रंग कोहरे या धुएं से सबसे कम प्रकीर्णित होता है, इसलिए ये दूर से देखने पर भी लाल रंग का ही दिखाई देता है। वो जो निशान है ना, दूर से देखने पर भी हमें लाल रंग का दिखाई देता है, क्योंकि उसका जो रंग है उसका प्रकाश पड़ने पर वो फैला नहीं है, इसलिए वो हमें लाल ही दिखाई देगा। ठीक है, तो आपका इसका ये दो लाइन का ही आंसर है कि ये लाल रंग का इसलिए होता है खतरे का निशान, क्योंकि ये कोहरे या धुएं में सबसे कम प्रकीर्णित होता है, इसलिए ये दूर से देखने पर भी लाल रंग का ही दिखाई देता है। तो आपको ये अच्छे से करना है टिंडल प्रभाव भी, और ये भी जो हमने दो एक दो क्वेश्चंस किए हैं कि खतरे का संकेत लाल रंग का क्यों होता है, और जो आस, आसमान है, स्वच्छ आकाश है, हमें वो नीला क्यों दिखाई देता है, ये आपको अच्छे से करना है, बिल्कुल ध्यान से पढ़ना और समझना है, क्योंकि छोटे छोटे क्वेश्चंस ही होते हैं ये और छोटे छोटे पॉइंट्स ही होते हैं जो आपको पूरे मार्क्स दिला सकते हैं, चाहे वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हो चाहे सब्जेक्टिव क्वेश्चंस हो, उन सब में। इसमें कोई भी आपको प्रॉब्लम है समझने में तो आप मुझसे पूछ सकते हो। ओके।